जय श्री केदार। स्वागत है दोस्तों एक और नए अपडेट के साथ आप सभी का डिवाइन स्टोरी यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैं आपको केदारनाथ धाम के मौसम के बारे में बताना चाहूँगा कि क्या यात्रा चल रही है और बारिश के क्या हालात हैं और हेलीकॉप्टर सुविधा इस समय चल रही है, हेलीकॉप्टर उड़ रहे हैं या नहीं उड़ रहे हैं और कितनी भीड़ है, कब तक मौसम साफ़ होने का अनुमान है, ये सारी जानकारियाँ आपको मिलने वाली हैं इस वीडियो में। वीडियो पूरा ज़रूर देखना और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलना। इस चैनल पर हम बाबा भोलेनाथ की यात्राओं संबंधित अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करते रहते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आज के मौसम के बारे में बता देता हूँ। आज रविवार के दिन मौसम जो है वो ख़राब रहने का अनुमान है केदारनाथ घाटी में। रेड अलर्ट है पिछले दो से तीन दिन का यहाँ केदार घाटी में। आज रविवार को भी यहाँ बारिश रहने के सौ प्रतिशत अनुमान है और कल सोमवार को भी बारिश रहने के अनुमान है। लेकिन मंगलवार से दिन का जो मौसम है वो साफ़ होता चला जाएगा और फिर उसके बाद 28 सितंबर के बाद से मौसम साफ़ रहने के अनुमान है। उसके बाद अक्टूबर में जो है फ़िलहाल बारिश के कोई अनुमान नहीं लगाए जा रहे हैं। अगर अक्टूबर में मौसम ख़राब होता है तो यहाँ बर्फ़बारी देखने को आपको मिलेगी। और फ़िलहाल यात्रा सुचारू चल रही है। बारिश के कारण जो है यात्री बहुत कम पहुँच रहे हैं यात्रा में। यात्री जो है कम होने की वजह से बड़ी आसानी से दर, लोगों के दर्शन जो है केदारनाथ धाम में हो रहे हैं। दो से तीन दिन के बाद आप अपनी यात्रा का प्लान आसानी से कर सकते हैं। मौसम साफ़ हो जाएगा, कोई भी किसी भी तरह की दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। फ़िलहाल आपको रास्ते में कहीं कहीं लैंडस्लाइड देखने को मिल जाएंगे और काफ़ी जो है बारिश आपको इस समय उत्तराखंड में मिलेगी। तो आप अपना प्लान 28 सितंबर के बाद से अगर यात्रा का बना रहे हैं तो आपको मौसम संबंधित कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। और अब मैं आपको बता देता हूँ कि यात्रा क्या प्रॉपर चल रही है। यात्रा प्रॉपर चल रही है, हर चीज़ जो है वो सुचारू है, लेकिन जो है बारिश की वजह से जो यात्रियों की संख्या है वो कम हो गई है। काफ़ी कम श्रद्धालु पिछले दो से तीन दिन में केदारनाथ धाम पहुंच रहे हैं और मंदिर में लगातार बारिश चल रही है। अगर आप भी इस साल यात्रा करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द अपना यात्रा रजिस्ट्रेशन करा लीजिए और केदारनाथ यात्रा में आप आ सकते हैं। सिर्फ जो है अक्टूबर का महीना रह गया है। 26 अक्टूबर को केदारनाथ जी के कपाट बंद कर दिए जाएंगे। उससे पहले आप जो है केदारनाथ धाम में आकर बाबा के दर्शन कर सकते हैं। तो कैसा लगा आज का ये इन्फॉर्मेशनल वीडियो? पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। इस चैनल पर ऐसे ही अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहते हैं। और अगर हेलीकॉप्टर के बारे में बात करें तो जो है जिस समय मौसम साफ़ रहता है उस समय हेलीकॉप्टर्स उड़ते हैं और बारिश के समय में रुक जाते हैं।
तो जो भी बारिश का समय रहता है उस समय की जिनकी भी फ़्लाइटें रहती है वो कैंसिल कर दी जाती हैं और उसके बाद जो है अगली जिनकी टर्न रहती है, जिनकी टिकटें रहती हैं, उन्हीं को अगले दिन का चांस मिलता है। इसलिए मौसम ख़राब रहने पर आपको जो है हेलीकॉप्टर से भी यात्रा नहीं हो पाती। फ़िलहाल जो है मौसम साफ़ रहते ही हेलीकॉप्टर उड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। पिछले दो दिन से दिक्कत आ रही है और हो सकता है सोमवार तक दिक्कत ये रहने वाली है। उसके बाद रेगुलर जो है हेलीकॉप्टर उड़ेंगे, तो जिनके भी हेलीकॉप्टर के टिकट हैं वो भी आके यात्रा अपनी आसानी से कर सकते हैं। तो कैसा लगा ये आज का वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, हर हर महादेव, जय बाबा केदार।